Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप सबको पता है, IB security assistant की वैकेंसी आई है 2022 के लिए। तो इससे पहले हमने एक वीडियो आपको प्रोवाइड कराई थी जिसमें 2019 के पे, जो पेपर थे उसको डिस्कस किया था। इस वीडियो में 2014 के पेपर डिस्कस करेंगे। शिफ्ट वन और शिफ्ट टू दोनों के क्वेश्चंस इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। 2014 में किस तरह के सवाल Intelligence Bureau यानी खुफिया विभाग के सिक्योरिटी असिस्टेंट या एग्जीक्यूटिव पद के लिए जो सवाल पूछे गए थे उन सभी सवाल को यहाँ पर डिस्कस किया गया है। तो एक एक करके सारे क्वेश्चंस देखिए और अपनी जो एग्जाम की आपकी प्रिपरेशन होगी वो इसी बेस पर होनी चाहिए। थोड़ा सा इससे लेवल आप बढ़ा लीजिएगा क्योंकि एग्जाम जो पहले होते थे और अब के क्वेश्चंस में थोड़ा सा फ़र्क आने, वो स्वाभाविक है कि फ़र्क आएगा। पहले जो क्वेश्चन थे वो कंपटीशन इतना टफ नहीं था, अब धीरे धीरे टफ होता जा रहा है। तो क्वेश्चन में भी जो बदलाव है वो समय के हिसाब से होता रहता है। तो इसके लेवल में आपको थोड़ा सा इजाफा करना होगा अपनी तैयारी में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा।
हम लोग इंग्लिश और हिंदी दोनों में Question Paper देखेंगे। जो पहला क्वेश्चन है वो यहाँ पर दिया हुआ है कि if four more than twice a number is six less than that number, what is the number. Hindi में है, यदि किसी संख्या के दोगुने से चार जोड़ते हैं, यदि किसी संख्या के दोगुने में चार जोड़ते हैं तो जो संख्या मिलती है वह मूल संख्या से छः कम होती है, तो वो संख्या क्या है। ठीक है, इसको सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, देखिए ये क्या करें, यदि किसी संख्या के दोगुने से, तो संख्या क्या है एक्स मान लिया, इसके दोगुने से, ठीक है, दोगुने में अगर चार जोड़ते हैं तो चार जोड़ दिया तो जो संख्या मिलती है, यानी अब जो संख्या मिलेगी वह मूल संख्या से, मूल संख्या क्या थी एक्स, मूल संख्या से छः कम है, छः कम होती है। ठीक है, तो एक्स माइनस छः करेंगे यहाँ पर, एक्स माइनस सिक्स, मूल संख्या से छः कम होती है ये संख्या, तो अब दोनों बराबर हो गई। अब जब दोनों को बराबर करेंगे तो इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। देखिए सॉल्व क्या होगा, ये टू एक्स हो गया plus four is equal to x minus six. अब टू एक्स प्लस फोर है, इधर से फोर को उधर ले जाएंगे और एक्स को इधर ले आएंगे, तो two x minus x is equal to minus six minus four, तो ये माइनस सिक्स और माइनस फोर कितना हो जाएगा माइनस टेन, क्योंकि दोनों ही माइनस है, और इसमें से एक एक्स, एक्स आ जाएगा आपके सामने, तो एक्स की वैल्यू आपकी आ गई दस, माइनस दस, तो माइनस दस इसका सही जवाब होगा। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है A B and C are going to buy books. A B C तीनों मिलकर जो है वो बुक खरीदने जाते हैं जिसकी कॉस्ट है पाँच सौ चालीस रुपया। If A pay forty rupees more than B, A जो है बी से ज़्यादा पे करता है और B pay twice as much as C, how much does C pay. Option दिया है आपके पास, हिंदी में पढ़ देता हूँ। ए बी और सी किताबें खरीदने जाते हैं जिनकी कीमत पाँच सौ चालीस रुपये है। यदि ए बी की तुलना में चालीस रुपये ज़्यादा भुगतान करता है और बी जो है वो सी से दोगुना भुगतान करता है तो सी कितने मूल्य की किताब खरीदता है। ठीक है, तो बहुत ही अच्छा सवाल है, इसको ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पर जो बात देखिए, सी की बात हो रही है सबसे लास्ट में, सी से दोगुना भुगतान कौन करता है, बी। तो हम पहले सी को मान लेते हैं। मान लीजिए कि सी जो है वो एक्स रुपया भुगतान करता है, तो बी कितना करेगा, क्या लिखा हुआ है, सी से दोगुना करता है बी।
तो टू एक्स हो जाएगा। और फिर आगे क्या कहता है यहाँ पर कि यदि ए बी की तुलना में चालीस रुपया अधिक करता है, बी से, यहाँ पर देखिए बी ए जो है पे करता है चालीस रुपये मोर देन बी, तो अब ए की बात निकल गई टू एक्स यानी बी का, और इससे चालीस रुपये ज़्यादा, ठीक है, फोर्टी रुपीज़ ज़्यादा। तो अब ये सबका निकल गया। और जो तीनों की कॉस्ट होती है वो बुक की कितनी है, पाँच सौ चालीस रुपये। अगर इन तीनों को हम ऐड कर दें तो आपके पास पाँच सौ चालीस रुपया हो जाएगा। तो इसी को वही करेंगे हम सॉल्व। इक्वेशन है x plus two x plus two x plus forty is equal to five forty. अब इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ देखिए दो एक्स, दो एक्स चार और एक, ये हो गया टोटल पाँच x plus forty is equal to five forty. अब यहाँ से ये वाला फोर्टी इधर चला जाएगा, माइनस हो जाएगा, तो five x is equal to five hundred. X की जो वैल्यू आएगी वो देखिए पाँच सौ बटे ये वाला पाँच नीचे आ गया और ये सौ से कट जाएगा, तो एक्स की वैल्यू जो आ गई वो सौ आ गई। अब एक्स किसकी वैल्यू थी, सी की, ठीक है, तो सी की वैल्यू आ गई सौ। अब हमसे पूछ क्या रहा है सवाल में, how much does C pay, तो सी कितने की बुक खरीदता है, सौ रुपये पे करता है, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो सी जो हो गया सौ। अगर आपका इसमें बी पूछता तो फिर क्या करते, टू इंटू एक सौ यानी दो सौ हो जाता बी के लिए, और सी के लिए, ए के लिए कितना हो जाता, दो सौ से चालीस रुपये ज़्यादा, यानी बी से चालीस रुपये ज़्यादा पे करता है, तो दो सौ प्लस चालीस यानी दो सौ चालीस हो जाता ए के लिए। अब देखिए ए पे करता है दो सौ चालीस, बी करता है दो सौ, ठीक है, बी करता है दो सौ और सी करता है एक सौ। अब आप इसको चेक कर सकते हैं, ये ए का है, ये बी का, ये सी का है, इन सबको आप जोड़िएगा तो देखिए दो सौ, तीन सौ और दो सौ, पाँच सौ और ये चालीस, टोटल पाँच सौ चालीस हो गया। इसका मतलब आपका आंसर जो है वो सही है। अब आइए अगला question, what is the half of thirty seven of thirty seven percent of two hundred. ये कह रहा है कि सैंतीस परसेंट, ठीक है, दो सौ के सैंतीस परसेंट का आधा क्या होगा, दो सौ का सैंतीस परसेंट, ठीक है, और इसका आधा पूछ रहा है, यानी इसमें हाफ से गुना कर देंगे, ठीक है। अब ये जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा, ये दो से दो कैंसिल हो जाएगा, यानी आपका आंसर आ गया क्या, थर्टी सेवन। कितना इजी है। तो इस तरह के मैथ्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि IB में पूछा गया है दो हज़ार चौदह में, जो एग्जाम हुआ था दो हज़ार चौदह में। अब आइए बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन जो है सॉल्व करना है two into seven minus bracket start six by three और ब्रैकेट क्लोज, इसको सरल करना है, ठीक है। तो आप लोग बॉडमास पढ़ा होगा आपने, तो सबसे पहले आप लोग को बॉडमास जरूर याद रखना चाहिए कि पहले किसका। देखिए सबसे पहले इसमें ब्रैकेट का यूज़ करते हैं हम लोग, ठीक है। इस सवाल को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, जैसे हम यहाँ पे सवाल नोट कर लेते हैं, ठीक है, seven minus six divided by three और ये ब्रैकेट क्लोज। अब इसको हम इसी तरह एज इट इज़ लिख देंगे, सेवन माइनस इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, ये वाला पार्ट सबसे पहले सॉल्व करेंगे, सिक्स बाई थ्री का मतलब हो गया टू, यानी तीन से भाग लग गया। अब सात में से दो करेंगे तो कितना आएगा, पाँच आएगा, और ये दो है, तो आंसर कितना आ गया आपके पास, दस। तो जो दस होगा ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब होगा, ठीक है।
आपको अगर समझ नहीं आया होगा तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा, समझ आ गया है तो यस ज़रूर लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। उसका देखिए अगला क्वेश्चन है पाँच, इसमें है सॉल्व, इसको भी सॉल्व करना है, ये भी सरलीकरण के क्वेश्चन है। Forty three plus zero point seven three one divided by zero point zero three, ठीक है, इसको भी आपको सॉल्व करना है। तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो कैसे सॉल्व करेंगे, इसमें सबसे पहले देखिए फोर्टी थ्री प्लस ज़ीरो पॉइंट, मैं पहले इसको नोट कर लेता हूँ, सेवन थ्री वन, ठीक है, divided by zero point zero three. अब इसको forty three point seven three one पूरा लिख दिया मैंने, और नीचे में क्या है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो थ्री। आपको पता है ये डेसिमल यहाँ पर दो पॉइंट है, तो आप ऊपर जाके दो सौ एक सौ लिखेंगे, क्योंकि इसके जगह डेसिमल के जगह पर एक लिखते हैं और जितने पॉइंट जितने डिजिट होते हैं वो उतने ज़ीरो लिखते हैं। अब इस डेसिमल को ख़त्म करेंगे तो इसके नीचे लिखेंगे, यानी डेसिमल के जगह पर एक और इसके जगह पर एक दो तीन ज़ीरो लिखेंगे। अब दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो गया, ठीक है। अब आपके पास नंबर आ गया four three seven three one divided by नीचे में थ्री आया और इंटू टेन आया। टेन को अभी ऐसे आप रहने दीजिए, ठीक है। थ्री से इसमें भाग लगाइएगा, कितनी बार में आएगा, तीन से एक बार में आएगा एक, उसके बाद तेरह बचेगा, ठीक है, तेरह बचेगा तो तीन चौके बारह, एक, फिर तीन पंचे पंद्रह, दो, तीन सत्ते इक्कीस, फिर दो और तीन सत्ते इक्कीस, तो ऊपर का ये कट जाता है आपका इतने बार में। अब नीचे बटे टेन है, अब जब टेन हो और डेसिमल में आपको आंसर लेना है तो यहाँ पर एक दशमलव आ जाएगा, यानी one four five seven point seven ये आपका आंसर होगा और ये है आपका सेकेंड ऑप्शन, ठीक है, ये सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, a rectangle has width 5 centimetre and a diagonal 13 centimetre, find its perimeter. एक आयत की चौड़ाई जो है वो 5 सेंटीमीटर दिया हुआ है, ये आयत है, इसकी चौड़ाई है ये 5 सेंटीमीटर दिया हुआ है और डायगोनल दिया हुआ है एक, ठीक है, डायगोनल दिया हुआ है कितना, 13 सेंटीमीटर। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि इस आयत का परिमाप बताना है, यानी परिमिति बताना है। तो इस तरह के सॉल्व सवाल को आप कैसे सॉल्व करेंगे, आपको यहाँ देखिए, आप अगर इसको ट्रायंगल मानते हैं, ये ट्रायंगल होगा, इस ट्रायंगल में राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, ये पाँच है, ये तेरह है, तो पाइथागोरस लगाएंगे आप, थर्टीन का square is equal to five का स्क्वायर प्लस यहाँ पर होगा कुछ एक्स का स्क्वायर। तो आप जब इसको सॉल्व करेंगे, थर्टीन का स्क्वायर माइनस फाइव का square is equal to x square, इसको सॉल्व करेंगे तो कितना होगा, एक सौ उनहत्तर माइनस पच्चीस is equal to x square, x हो गया ये वाली वैल्यू। अब इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये आएगा एक सौ चौवालीस। अब इसका जब रूट लेंगे एक सौ चौवालीस का, तो ये आपको x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बारह, क्योंकि एक सौ चौवालीस का रूट जब होता है अंडर रूट निकालेंगे तो बारह आएगा। तो ये वाली जो भुजा वो आपके पास बारह आ गई, ठीक है। तो अब आपको भुजा पता लग गई कि ये बारह है, ये पाँच है। अब ये एक आपका रेक्टेंगल है, ये बारह है, ये आपको डिटेल में समझा रहा हूँ मैं।
ठीक है। और तो ये भी आपका आयत में क्या होता है, आमने सामने की भुजा जो होती है वो बराबर होती है, ये भी बारह होता है और ये भी बारह होता है, ये पाँच होगा और ये भी पाँच है। तो आयत की परिमाप निकालने का फॉर्मूला क्या होता है, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है। तो दो हो गया, लंबाई प्लस चौड़ाई कितनी है, बारह प्लस पाँच, तो कितना हो गया सत्रह, सत्रह इंटू दो चौंतीस, थर्टी फोर जो होगा इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। What should be the missing number in the series. Series का क्वेश्चन है ये, इसमें पाँच, बारह, चौवन और एक सौ दस दिया हुआ है, बीच में यहाँ पर जो मिसिंग है ये आपसे पूछा गया है। अब देखिए पाँच है, फिर बारह है, बीच में खाली है, चौवन है और फिर एक सौ दस है। पाँच से इसका क्या रिलेशन बनना है, ध्यान से देखिएगा, इसको दो से गुना किया गया है और फिर दो जोड़ दिया गया है, ठीक है। यहाँ देखिए चौवन को भी देखिए, चौवन दूना एक सौ आठ होता है, यानी दो से गुना किया गया तो एक सौ आठ आया और इसमें दो जोड़ दिया तो एक सौ दस मिल गया। तो उसी तरह बारह में हम क्या करेंगे, बारह में हम दो से गुना करेंगे तो कितना आएगा चौबीस, और इसमें दो जोड़ देंगे तो कितना आएगा छब्बीस। अब देखिए छब्बीस से चौवन को चेक कर लेते हैं, छब्बीस दूना बावन प्लस दो करते हैं तो चौवन आ जाता है, इसका मतलब यहाँ पर आएगा ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, find the sum of all number from one to seventy nine. एक से लेकर उन्नासी तक टोटल संख्या है, इसका सम बताना है कितना है, यानी एक दो तीन चार, ठीक है, पाँच डॉट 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 जहाँ तक सेवेंटी नाइन तक, इन सबको आपस में जोड़ना है। तो आप इस तरह से वन बाई वन नहीं जोड़ सकते, इसके लिए फॉर्मूला होता है। फॉर्मूला क्या होता है, एक से उनासी तक की सभी संख्याओं का कुल योग क्या होगा। जब नेचुरल नंबर का सम पूछा जाए, एक से लेके जब स्टार्ट किया जाए लगातार, तो उसका फॉर्मूला होता है n into n plus one divided by two, ये फॉर्मूला होता है। इसको जब हम सॉल्व करें, एन जहाँ पर क्या होता है, आखिरी डिजिट होती है, आखिरी जो नंबर होती है वो। अब यहाँ पर सेवेंटी नाइन है, seventy nine into seventy nine plus one divided by two. अब इसको सॉल्व करेंगे तो कितना होगा, उन्नासी इंटू अस्सी डिवाइडेड बाई टू। टू से इसको करेंगे तो कितनी बार में कटेगा, चालीस। तो आपके पास चालीस गुने उनासी, चालीस गुने उनासी, ठीक है, फोर्टी इंटू सेवेंटी नाइन ये आया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो मैं चालीस को अस्सी से गुना कर लेता हूँ और फिर चालीस कम कर देंगे, क्योंकि चालीस से उनासी में गुना करना आपके लिए कठिन होगा। तो इसको आसान करने के लिए क्या करेंगे, अस्सी से कर लेंगे। चालीस इंटू अस्सी कितना होता है, बत्तीस सौ हो जाएगा। और इसमें एक ये अस्सी, अस्सी बार हमने गुना किया, हमको करना उनासी बार था, तो हमने यहाँ पर थर्टी टू हंड्रेड में से एक बार फोर्टी माइनस कर देंगे, तो हमारे पास आ जाएगा इकतीस सौ साठ। इजीली कैलकुलेशन ये होती है, तो इसका आंसर हो जाएगा इकतीस सौ साठ। अब आप गुना करने बैठ जाते हैं उनासी इंटू चालीस, तो आप कर सकते हैं, चार से गुना कर लेते हैं, ज़ीरो ये ज़ीरो, तो काफ़ी लंबा टाइम लगता। तो इसलिए ये इजी प्रोसेस होता है कि आप इसको राउंड फिगर करके गुना कर लीजिए और जितना इधर बढ़ा है उससे कम कर लीजिए। चलिए अब आते हैं, बात करते हैं A is taller than B but shorter than C, B is as tall as D but taller than E, who is the tallest. अब सवाल है यहाँ पर ए जो है बी से लंबा है पर सी से छोटा है, बी जो है वो डी के बराबर है, डी बी जो है डी के बराबर लंबा है पर ई से लंबा है, तो सबसे लंबा पूछा गया कौन है। सवाल क्या कह रहा है, ए जो है वो बी से लंबा है। अब मान लीजिए मैं ऐसे रख रहा हूँ लंबाई के क्रम में, जो लंबा होगा वो सबसे ऊपर रखूंगा मैं उसको, ठीक है। अब ये कह रहा है ए जो है वो बी से लंबा है, मान लो ए यहाँ पर है, बी से लंबा है तो बी के ऊपर रख दिया, पर सी से छोटा है, पर ए जो है वो सी से छोटा है। देखो ए बी से लंबा है लेकिन सी से छोटा है, बी से लंबा तो हो गया, सी से छोटा, तो अब सी से छोटा हो गया ए। पहला स्टेटमेंट चेक कर लीजिए, A is taller than B, A is taller than B but shorter than C, shorter than C. चलो अभी तक तो ये ठीक है। अब आगे कह रहे हैं बी जो है वो डी के बराबर है, तो बी जो है डी के बराबर है तो बी को इसके डी के साथ रख देंगे, लेकिन ई से लंबा है, ई से लंबा है डी, तो ई यहाँ आ जाएगा, ई छोटा हो जाएगा ना डी से, जब ई ई छोटा होगा तभी तो डी बड़ा होगा। अब यहाँ पर पूछा जा रहा है कि अब सबसे लंबा कौन है, तो सबसे लंबा कौन हो गया, सी, सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, a man is facing north, reasoning का क्वेश्चन यहाँ पर है, ठीक है। He turns 45 degree in the clockwise direction and then another 180 degree in the same direction and then 270 degree in the anti clockwise direction, which direction is he facing now. ठीक है, बहुत ही अच्छा सवाल है। डायरेक्शन से एक क्वेश्चन तो हर हमेशा पूछा जाता है किसी न किसी प्रतियोगिता परीक्षा में। अब यहाँ पे क्या कह रहा है हिंदी में देखिए, एक आदमी उत्तर की ओर मुख, सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे डायरेक्शन ड्रॉ कर लेते हैं, ठीक है। इधर नॉर्थ होता है, इधर साउथ होता है, इधर ईस्ट होता है और इधर वेस्ट होता है। अब कह रहा है एक आदमी उत्तर की तरफ मुंह करके खड़ा है, तो उत्तर इधर है, इस तरफ नॉर्थ की तरफ वो फेस करके खड़ा है। अब उसके बाद कह रहा है कि वो आदमी अचानक जो है मुड़ जाता है कितना, 45 डिग्री, 45 डिग्री घड़ी की दिशा में, ठीक है, क्लॉकवाइज घूम जाता है। तो घड़ी कैसे घूमती है आपकी, इस तरह से ऐसे घूमती है, ठीक है, ऐसे घूमती रहती है, तो 45 डिग्री क्लॉकवाइज में घूम गया ये। अब इसका फेस किधर हो गया, इस तरफ हो गया, ठीक है। अब कहा जा रहा है कि उसके बाद वो पुनः जो है घड़ी की दिशा में घूमता है 180 डिग्री, 180 डिग्री फिर से घूम जाता है। तो अब यहाँ कोई चीज़ खड़ी है, देखो कोई चीज़ ऐसे है और 180 घूमेगी तो क्या होगा, 180 क्या होता है, यही तो 180 है, यानी ठीक इसके अपोजिट इधर खड़ा हो जाएगा। तो अब यहाँ आ जाएगा वो, ये 180 हो गया, ये 45 था, अभी बंदा वो इस तरफ खड़ा है, ठीक है।
अब उसके बाद सवाल पूछ रहा है घड़ी की दिशा में घूम जाता है, उसके बाद उसके बाद 270 डिग्री घड़ी की सुई की उल्टी दिशा में घूमता है। अब यहाँ से 270 डिग्री उल्टी दिशा में, तो उल्टी दिशा कैसे होती है घड़ी की, ऐसे, ठीक है, ऐसे जब घूमेगी तो घड़ी की उल्टी दिशा होगी। अब यहाँ से 170 तो 180, 270 तो 180 तो यही हो गया। अब यहाँ से 90 और लेना है, यानी बंदा इस डायरेक्शन में आ जाएगा। देखो 45 यहाँ और 45 और ले लेंगे तो 180 45 45 कितना हो जाता है, 180 प्लस 45 प्लस 45 ये होता है 270। 270 यहाँ से हम ऐसे वापस घूम जाएंगे तो अब हम कहाँ खड़ा हो जाएगा वो, ये इस तरफ खड़ा हुआ है। तो अब जब कोई चीज़ ऐसे खड़ा है, ठीक है, तो अब यहाँ पर हम एक पॉइंट कर लेते हैं क्योंकि स्टार्टिंग पॉइंट उसका यही था। अब ये क्या होता है, नॉर्थ, ये होता है ईस्ट, ये होता है साउथ और ये होता है वेस्ट। तो अब वो कहाँ खड़ा है, पूछ रहा है कि वो अब किस दिशा में खड़ा है, किस डायरेक्शन में उसका फेस है, नॉर्थ और वेस्ट के बीच में है। तो जो नॉर्थ वेस्ट आएगा यही आंसर होगा, एन डब्ल्यू, नॉर्थ वेस्ट। तो नॉर्थ वेस्ट ये होता है, यानी उत्तर और पश्चिम में खड़ा है, ठीक है। अगला सवाल देखिए, arrange the given word in the correct sequence in which they occur in the dictionary. Dictionary के हिसाब से आप लोग को ये क्वेश्चन सॉल्व करना है कि कौन जो है वर्ड जो है वो पहले आएगा, कौन सा वर्ड जो है वो बाद में आएगा। डिक्शनरी का मतलब आप लोग समझ रहे हैं कि पहले ए होता है, फिर बी होता है, फिर सी होता है, फिर डी होता है। अब अगर कोई वर्ड इस तरह से लिखा हो कि A B, A C, A D, A E, तो आपको पता है कि ये पहला होगा, ये दूसरे नंबर पे होगा, ये तीसरे पे होगा, ये चौथे पे होगा। इसी में मैं अगर यहाँ पर पलट दूँ, ठीक है, A X, A C, A B, तो आप इसको अरेंज कैसे करेंगे, तो इसमें सबसे पहले आएगा, पहले नंबर पर ये आएगा, दूसरे नंबर पर ये आएगा और तीसरे नंबर पे ये आएगा। क्यों? क्योंकि देखो पहला सबका एक है। अब उसके बाद देखेंगे कि इसमें सबसे पहले कौन है, तो बी सबसे पहले है तो ये पहले नंबर पे होगा। बी के बाद सी होता है तो सी दूसरे नंबर पे होगा, सी के बाद लास्ट में आता है एक्स, तो एक्स जो है वो लास्ट में आएगा। तो इस तरह से इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करना है। आप सभी लोग को ये चीज़ आती होगी, इसमें टाइम लगेगा तो आप सभी को आती ही होगी, फिर भी मैं इसको करके देता हूँ। देखिए सबसे पहले डी देख लिया, सब में डी है, ठीक है, आई भी सब में है, डबल एस भी सब में है, नहीं डी आई एस तक तो सब में है, ठीक है, डी आई एस सब में है। इसमें देखिए एस के बाद यहाँ पर टी है, तो टी आ गया तो इसका मतलब ये सबसे लास्ट में आएगा क्योंकि सब में डी आई डबल एस तक है, ठीक है, सी सब में डी आई डबल एस तक है, तो ये फोर्थ जो नंबर है ये सबसे लास्ट में होगा क्योंकि एस के बाद टी आता है, बाकी सब में एस है। अब आइए बात करते हैं डबल एस वाले सबको चेक कर लेते हैं। तो ये तो हो गया लास्ट में, ठीक है, लास्ट में कौन है, एक ये वाला पार्ट है और एक ये वाला पार्ट है जिसमें चौथा नंबर लास्ट में है। तो दो ऑप्शन आपका ये कट गया, ये ऑप्शन नहीं होगा, ये ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है, हो सकता है सिर्फ ये और ये। अब आते हैं पहला जो है डिस डी आई डबल एस, उसके बाद आई है, इसमें यू है, इसमें ई है, ठीक है, इसमें भी ई है, तो अब दो में ई है, ई यानी उस सबसे पहले ये इन दोनों से पहले आ रहा है, ये इसमें ओ है, तो ई है, इसमें डबल एस है, उसके बाद ई आ रहा है और इसमें भी ई आ रहा है। अब ई के बाद वाला देखेंगे कि दोनों में पहले कौन आएगा, तो इसमें एम है और इसमें ई है, यानी सबसे पहले ये आ जाएगा। ठीक है, इन दोनों में सबसे पहले कौन आ जाएगा, डिसेक्ट आएगा, यानी जिसमें सिक्स पहले होगा वही आएगा। तो सिक्स किस में है, इसमें है, तो ऑप्शन नंबर एक जो है वो सही जवाब होगा।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर दस पर। क्वेश्चन नंबर दस, अगर ये मैं थोड़ा जूम कर दूं, क्योंकि देखिए क्वेश्चन एक पेज दो पेज का क्वेश्चन पेपर मिला था आईबी के एग्जाम में, तो ये चीज़ ध्यान रखना है आपको। यहाँ पर है भारत में मसालों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है, ठीक है, तो जो इसका सही जवाब है वो है केरल। ठीक है, केरला इसका सही उत्तर है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर चार इसका सही जवाब है। अब आइए अगला क्वेश्चन है वो है किस नदी के ऊपर भाखड़ा नांगल बांध जो है वो निर्मित है। ठीक है, तो ये है सतलज नदी के ऊपर, जो इसका सही जवाब है वो सतलज नदी है, जो कि ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब है। ठीक है, अब आइए बात करते हैं कौटिल्य का महान ग्रंथ जो कि अर्थशास्त्र है वो किस विषय पर है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बार बार पूछा जाता है, हर एक एग्जाम में पूछा जाता है। तो ये जो है एक्चुअली ये स्टेट क्राफ्ट पर बेस्ड है, शासन और प्रशासन की कला पर बेस्ड है। ऑप्शन नंबर टू सही है, लेकिन कई जगह पर आपको आर्थिक नीति भी मिलेगी, तो ये भी ऑप्शन सही है और ये भी ऑप्शन सही है। हालांकि जो बेस्ट ऑप्शन कहा जाएगा वो ऑप्शन नंबर बी सही है। ठीक है, अब आइए देखिए यहाँ पर चार वेदों में सबसे प्राचीन वेद कौन सा है। आप सभी को पता है ये ऋग्वेद जो है सबसे प्राचीन वेद है। इसके बाद ऑप्शन है साधारणतः खाने में प्रयुक्त होने वाला नमक जो कि सोडियम क्लोराइड होता है। ठीक है, बेकिंग सोडा क्या होता है ये पूछा है। साधारण नमक जो हम लोग खाते हैं वो सोडियम क्लोराइड होता है, तो बेकिंग सोडा क्या होता है, ये आपको इसमें से चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इसमें से जो सही जवाब है वो है सोडियम बाइकार्बोनेट। ठीक है, ये ऑप्शन नंबर एक जो है वो सही है। उसके बाद है आलू पौधे का कौन सा भाग होता है। ठीक है, इसमें काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं, अक्सर ध्यान रखिएगा जो आलू होता है वो पौधे का कंद होता है, कंद जिसको कि आप ट्यूबर बोलते हैं, T U B E R, tuber कंद होता है। ठीक है, तना से बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं कि आलू का हम कौन सा भाग खाते हैं, तो तना खाते हैं वो ठीक है, लेकिन आलू पौधे का कौन सा भाग होता है तो ये होता है कंद, ये ध्यान रखिएगा। अब आइए सवाल है सिनेमा के विकास में योगदान देने के लिए निम्न में से किस ना किसके नाम पर सर्वोच्च पुरस्कार दिया जाता है। तो ये सभी आपको पता है दादा साहेब फाल्के, इन्हीं के नाम पर दिया जाता है। ठीक है, अगला सवाल है शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है, किसको दिया जाता है। ठीक है, नीचे जो ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है चार ऑप्शन आपको, तो विज्ञान के उत्कृष्ट योगदान के लिए ये शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया जाता है। अब अगला सवाल देख लीजिए अठारह नंबर क्वेश्चन, भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार के विजेता कौन है? तो ये रविन्द्रनाथ टैगोर है, आप सभी लोगों को पता है।
अब आइए बात करते हैं उन्नीस सौ पंचानवे में भारत सरकार के द्वारा शुरू की गई मध्याह्न भोजन योजना, मिड डे मील योजना जो है आ, किस एजेंसी द्वारा कार्यान्वित की जाती है? ठीक है, तो ये की जाती है मानव संसाधन मंत्रालय द्वारा, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। ठीक है, क्योंकि ये स्कूल में दी जाती है मध्याह्न भोजन योजना। अब अगला ये राजस्थान, सॉरी ये भारत भवन किस राज्य की राजधानी में स्थित है? जो भारत भवन है वो है मध्य प्रदेश में स्थित है। अगला है राजस्थान का जो राजकीय पशु है यानी राज्य पशु कौन सा है? तो राजस्थान का जो राज्य पशु है वो है ऊंट, आप सभी लोगों को पता है। इसके बाद बात करते हैं मलेशियन एयरलाइंस के किस विमान को यूक्रेन के ऊपर से उड़ान भरते समय जुलाई 2014 में मार गिराया गया था? तो ये जो विमान है, विमान संख्या है M H seventeen, M H सत्रह, उस समय उसको गिरा दिया गया था। ठीक है, उड़ान भरते समय उसको मार के गिरा दिया गया था 2014 में। तो इस तरह के लेटेस्ट न्यूज़ भी आपको याद रखना है। आपको आइडिया मिल रहा होगा कि करंट अफेयर्स के क्वेश्चन भी पूछे जा रहे हैं। लंदन में भारतीय उच्चायुक्त कौन है? ठीक है, लंदन में भारतीय उच्चायुक्त, क्योंकि जिस समय सवाल पूछा गया था ये रंजन मथाई। ठीक है, अब आइए अगला सवाल देखिए, भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार कौन है? ये वर्तमान समय में भी हैं अजीत डोभाल। अजीत डोभाल जो है वो वर्तमान समय भी जो है वो भारत के रक्षा सलाहकार है, यानी प्रधानमंत्री के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार भी आप उसको कह सकते हैं, अजीत डोभाल। अब आइए अगला सवाल है, ये पुस्तक से रिलेटेड निम्न पुस्तक में से कौन सी हिलेरी क्लिंटन द्वारा लिखी गई पुस्तक है? ठीक है, living history, hard hard choices, dear socks dear buddy. ठीक है, तो ये सभी पुस्तक, तीनों जो पुस्तक है, ये दोनों तीनों पुस्तक जो है वो हिलेरी क्लिंटन के द्वारा लिखी गई। अब पूछा गया तेलंगाना के मुख्यमंत्री कौन है? तेलंगाना के मुख्यमंत्री जो उस समय थे वो भी के चंद्रशेखर राव थे और आज के समय में भी के चंद्रशेखर राव है, क्योंकि ये जो एग्जाम हुआ है वो 2014 में हुआ है। वैकेंसी 2013 की थी, दिसंबर में आई थी और एग्जाम जो है वो अक्टूबर 2014 में हुआ था। अब देखिए बिहार के मुख्यमंत्री यानी मुख्यमंत्री से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो मैंने वर्तमान समय में जो मुख्यमंत्री है उनकी लिस्ट के लिए एक वीडियो बना दिया है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो देख सकते हैं, लिंक दे दिया है मैंने। तो बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार थे, अभी वर्तमान में नीतीश कुमार हैं, लेकिन उस समय जब बने थे वो जीतन राम मांझी थे, कुछ समय के लिए बने थे। नीतीश कुमार ने ही अपना पद दिया था उन्हें किसी कारणवश। उसके बाद आइए वर्ष 2013 में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का स्वर्ण कमल पुरस्कार विजेता कौन सी फिल्म है? ठीक है, यह है शिप ऑफ थीसिस। ठीक है, शिप ऑफ थीसिस को जो है जो है उस समय मिला था स्वर्ण कमल पुरस्कार। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का अवार्ड मिला था।
अब आइए बात करते हैं, ये देखिए स्वर्ण कमल जो पुरस्कार है इसको बोलते हैं गोल्डन लोटस अवार्ड भी बोलते हैं अंग्रेजी में इसको, तो ये भी याद रखिएगा, शिप ऑफ थीसियस। अब भारत के राष्ट्रपति का चुनाव संपादित करना किसका उत्तरदायित्व होता है? ठीक है, राष्ट्रपति का जो चुनाव है वो कौन करते हैं, ये बहुत ही अच्छा सवाल है। ठीक है, ये करता है भारत निर्वाचन आयोग। उसका बाद है राष्ट्रपति का चुनाव लड़ने के लिए अधिकतम आयु सीमा क्या होती है? अधिकतम उम्र की कोई सीमा नहीं होती है। ठीक है, किसी भी उम्र में वो राष्ट्रपति का चुनाव लड़ सकते हैं। न्यूनतम के लिए जरूर 35 साल न्यूनतम उम्र होती है, ये याद रखना है आप लोगों को। मेढक के हृदय में कितने कक्ष होते हैं, ये अगला सवाल है। ठीक है, मेढक के हृदय में जो है वो 3 कक्ष होते हैं। उसके बाद है मानव पाचन तंत्र को किस नाम से भी जाना जाता है? इस नाम से नीचे ऑप्शन दिया हुआ है, 4 ऑप्शन है, तो इसमें जो नाम है एलिमेंट्री नलिका है। ठीक है, ज़्यादातर जो ग्रीन ऑप्शन किया हुआ है ये सही जवाब ही है। अब आते हैं पौधे को किसले दल पर जो हार्मोन बनता है उसका नाम क्या है? ठीक है, तो ये हार्मोन के बारे में आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है यहाँ पर, जिब्रेलिन, ठीक है, साइटोल्यूमिन, ऑक्सीन और फिर कोई नहीं। तो जो सही जवाब है वो है ऑक्सीन। ठीक है, ऑक्सीन जो हार्मोन है वो किसले दल पर बनता है। इसका इंग्लिश में भी क्वेश्चन है, इंग्लिश वर्जन भी आप लोग को इंग्लिश में चाहिए होगा तो मैं इंग्लिश में भी उपलब्ध करा दूंगा। कमेंट करके बताइएगा कि आपको इंग्लिश में चाहिए, ज़्यादा कमेंट अगर आते हैं तो मैं इंग्लिश में भी प्रोवाइड करा दूंगा। उसके बाद है यहाँ पर देखिए, सूर्य की किरण, ये मानव शरीर में तनावपूर्ण स्थिति पैदा करने वाले अंतःस्राव का नाम क्या है? तो ये होता है एड्रीनलिन। ठीक है, एड्रीनलिन जो ग्रंथि है यही तनावपूर्ण स्थिति पर जो है वो प्रदान करती है मानव शरीर को, और इससे एड्रीनलिन ग्रंथि से ही एड्रीनलिन जो है वो निकलता है। उसके बाद अगला सवाल देखिए, सूर्य की सतरंगी किरणों को एक कांच के प्रिज्म से गुजार कर अलग करने वाले सबसे पहले वैज्ञानिक कौन थे? ठीक है, सूर्य की सतरंगी किरण को प्रिज्म से गुजार कर अलग करने वाले सबसे पहले वैज्ञानिक, ये जरूर ध्यान रखिएगा, ये आइजक न्यूटन थे, इससे कंफ्यूज नहीं होना है आप लोग को। आइजक न्यूटन ही थे जो सबसे पहले उन्होंने ये चीज़ बताई थी। इसके बाद आइए बात करते हैं ऊर्जा के अधिकतर स्रोत जो हम प्रयोग करते हैं सौर ऊर्जा के विभिन्न भंडारित रूप हैं। निम्न में से कौन सौर ऊर्जा से व्युत्पन्न नहीं है? ठीक है, तो जो निम्न में से कौन से, यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हुए आपके पास, भूगर्भीय ऊर्जा, पवन ऊर्जा, परमाणु ऊर्जा या फिर जैवपिंड। तो जो सही जवाब है इसमें ये है परमाणु ऊर्जा। परमाणु ऊर्जा जो है वो सौर ऊर्जा का रूप नहीं है।
अब आइए बात करते हैं लोहे पर जिंक की परत चढ़ाने की विधि को क्या कहते हैं। आप देख रहे हैं बेसिक क्वेश्चन सब है जो रेगुलर रिपीट होते हैं किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में, उस तरह के क्वेश्चन IB के एग्जाम में पूछे गए हैं। ठीक है, IB ACIO का भी पेपर आप देख सकते हैं। ACIO के पेपर से आपको थोड़ी मदद मिल जाएगी, जिसमें आपको जनरल अवेयरनेस और जो जनरल साइंस के क्वेश्चन हैं उसके लिए आपको ज़रूर आइडिया मिल जाएगा। तो ACIO का पेपर भी अच्छा होता है, उससे लोअर लेवल का पेपर है ये असिस्टेंट वाला, सिक्योरिटी असिस्टेंट। अब आइए सबसे पहले बात करें, यहाँ पर जो क्वेश्चन है 38, सबसे पहले रेडियो सक्रियता शब्द का प्रयोग किसने किया था? रेडियो सक्रियता का जो सबसे पहला उपयोग किया था किस इस शब्द का, वो हेनरी बेकरल ने किया था। उसके बाद है कि रोगी रोगों के जल के द्वारा रोगों को जल के द्वारा उपचार की प्रणाली क्या कहलाती है? अगर किसी रोग का जल के द्वारा यानी पानी के द्वारा जो इलाज कर जा, किया जाता है तो उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं हाइड्रोपैथी। ठीक है, क्योंकि जल जो है वो हाइड्रोजन होता है H2O, और इसी से रिलेटेड है, इसलिए इसका नाम हाइड्रोपैथी रखा गया है। अब आइए बात करते हैं हार्माड्रोफ हार्माफ्रोडाइट वे प्राणी हैं जिनके शरीर में सिर्फ नर योनि होती है, सिर्फ मादा योनि होती है, नर और मादा दोनों योनियाँ होती है, न नर मादा होती है, न न मादा होती है, न नर होती है। ये चार ऑप्शन आपके पास दिया है। हर्माफ्रोडाइट, हर्माफ्रोडाइट वो प्राणी है जिसके शरीर में दोनों योनि होती है, नर और मादा दोनों योनियाँ होती हैं। अब अगला सवाल है, खाद्य परिरक्षण में प्रयुक्त होने वाले अम्ल का नाम क्या है? यानी खाद्य परिरक्षण में जो अम्ल यूज़ किया जाता है उसको नाम क्या बताना है आपको। यहाँ पे चार ऑप्शन है, टार्टरिक एसिड, ठीक है, साइट्रिक एसिड और फिर एसिटिक एसिड और ऑक्सैलिक एसिड। जो सही जवाब है वो है साइट्रिक एसिड। ठीक है, एसिटिक नहीं होगा, साइट्रिक एसिड का यूज़ किया जाता है खाद्य परिरक्षण के अंदर। उसके बाद कहा गया है कि जब एक इत्र की बोतल कमरे के कोने में खोली जाती है तो उसकी जो खुशबू है वो चारों तरफ फैलती है, यानी उसका जो सुगंध है वो चारों तरफ फैलती है। यह किसका उदाहरण है? सतह तनाव का, संचारण का, लसीनापन का या फिर विसरण का? विसरण या प्रसरण उसी को कहते हैं। तो ये विसरण की वजह से या प्रसरण की वजह से जो अगर इत्र की बोतल आप खोलते हैं कमरे में किसी कोने में तो चारों तरफ खुशबू फैल जाती है, प्रसरण की वजह से या फिर विसरण की वजह से। ठीक है, अगला सवाल देखते हैं, टीवी का आविष्कार। टीवी का आविष्कार किसने किया था? बहुत ही आसान सा सवाल है, जे एल बेयर्ड, आप सभी लोगों को पता है। बैरोमीटर के परातल में पारातल में अकस्मात गिरावट, यानी बैरोमीटर में जब अचानक गिरावट आ जाती है तो उसका पूर्वानुमान क्या होता है, क्या एक संकेत देता है कि जो मौसम है वो तूफानी मौसम आने वाला है। जब भी बैरोमीटर का जो जो मेजरमेंट है वो अचानक अगर उसका गिर जाता है तो ये संकेत देता है कि मौसम जो है वो तूफानी मौसम आने वाला है। अब आते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये इस तरह का यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, इनको मिलान करना है, ठीक है, मिलान करना है। यहाँ पे पास्कल दिया है, न्यूटन है, जूल है, वॉट है, यहाँ दबाव है, बल है, कार्य है और शक्ति है, ठीक है। ये बिल्कुल सामने सामने आप मिला दीजिए। पास्कल जो ये दबाव है, न्यूटन जो है वो बल है, जूल जो है वो कार्य है और वॉट जो है वो शक्ति है। वॉट क्या है? शक्ति का मात्रक वॉट है, ठीक है, कार्य का मात्रक जूल है, बल का न्यूटन है, दबाव का पास्कल है। तो ये इसका मिलान है। तो एक का ए देख लीजिए इसी तरह से, एक का ए, दो का बी, तीन का सी, चार का डी। तो ऑप्शन नंबर एक जो है वो सही जवाब है। अगला देखिए, जब एक शरीर को पूर्णतया या अंशतः तरल में डुबोया जाता है, ठीक है, किसी लिक्विड में जब किसी शरीर को डुबो दिया जाता है तो उसके भार में एक प्रत्यक्ष रूप से कमी आती है, उसको विस्थापित तरल के भार के बराबर होती है। वो जो कमी है, ये कौन सा नियम है? आप सभी को पता है आर्कमिडीज। आर्कमिडीज ने ये सिद्धांत दिया था कि जब किसी चीज़ को हम पूर्णतः या अंशतः किसी लिक्विड में तरल में डुबोते हैं तो जो उसका भार होता है उसमें एक प्रत्यक्ष कमी होती है और वो कमी उस वस्तु के द्वारा विस्थापित तरल के भार के बराबर होती है। अब आइए बात करते हैं 47 नंबर जो क्वेश्चन है, पृथ्वी अपनी धुरी पर एक घूर्णन 23 घंटे 56 मिनट और 4 सेकंड में पूरा करती है। यदि हम पृथ्वी को बाहर से देखें तो इसे डैश से डैश घूमता पाएंगे। अब यहाँ पे ऑप्शन है पश्चिम से पूरब, पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण या फिर दक्षिण से उत्तर। ठीक है, तो ये सवाल है पश्चिम से पूरब। ठीक है, पृथ्वी जो है पश्चिम से पूरब घूर्णन करती है, तो इसीलिए ये घुमा फिरा करके आपसे इतना लंबा सवाल पूछा गया। जो आंसर है वो है पश्चिम से पूरब। अब वायुमंडल के ऊपरी सतह पर ओजोन परत जो ओजोन परत है वो महत्वपूर्ण है क्योंकि ये क्या करती है ओजोन परत? ओजोन परत क्या करती है? प्रकाश संश्लेषण में सहायता करती है? नहीं। पृथ्वी की ऊर्जा को बाहर जाने से रोकती है? नहीं। पराबैंगनी किरणों को बिल्कुल रोक देती है? नहीं। पराबैंगनी किरण को अंशतः वायुमंडल नीचे आने से रोक देती है। अंशतः मतलब थोड़ी थोड़ी रोकती है, ऐसा नहीं कि पूरी की पूरी रोक देती है। ओजोन जो परत है वो कुछ न कुछ पार्ट आ भी जाता है, कुछ नहीं भी आता है, तो अंशतः रोकती है। ठीक है, उसके बाद देखिए नासा। नासा से आप सभी लोग वाकिफ होंगे, इसका फुल फॉर्म पूछा गया है तो National Aeronautics and Space Administration इसका फुल फॉर्म होता है। उसके बाद पचासवां क्वेश्चन है, टेलीविजन तकनीकी के क्षेत्र में एलसीडी, एलसीडी का फुल फॉर्म क्या है? अब देखिए एलईडी भी आ गया है, ठीक है, ओएलईडी आ गया है, तो इन सब का भी फुल फॉर्म आपको जानना होगा। एलसीडी का जो फुल फॉर्म है वो है liquid crystal display. Option number एक जो है वो सही जवाब है पचास का। अब इक्यावन है, विश्व का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो जो सबसे ऊंचा पठार है विश्व का वो कौन सा पठार है? तिब्बत का पठार जो है विश्व का सबसे ऊंचा पठार है। ऑप्शन नंबर चार यहाँ पर सही जवाब होगा।
अब बावन नंबर क्वेश्चन देखते हैं, रक्त को जमने में सहायता कर उसका बहाव रोकने में निम्न में से कौन कार्य करता है, सहायता करता है? ठीक है, vitamin B one, vitamin B two, vitamin D या फिर विटामिन के। तो विटामिन के इसका सही जवाब है। अगला सवाल देखिए, तिरपन नंबर सवाल है, एक कंप्यूटर का एक नेटवर्क के साथ जोड़ने के लिए जो पता दिया जाता है उसे क्या कहते हैं? और यही यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है आईपी एड्रेस। अब आइए आरबीआई का यहाँ पर एक कंप्यूटर को एक नेटवर्क के साथ, ये तो अपने को बता दिया कि जोड़ने के लिए जो एड्रेस दिया जाता है वो आईपी एड्रेस होता है। अब आरबीआई का विस्तारित रूप पूछा गया तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया होता है, आप सभी को पता है। उसके बाद पाकिस्तान के संदर्भ में आईएसआई क्या है? पाकिस्तान में एक आईएसआई होता है, ठीक है, जैसे इंडिया में रॉ होता है वैसे पाकिस्तान में आईएसआई है। तो आईएसआई को क्या कहते हैं? इंटर सर्विसेज, ठीक है, इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस, आईएसआई इसका फुल फॉर्म होता है इंटर सर्विलेंस इंटेलिजेंस। अब अगला सवाल देख लेते हैं छप्पन, रोजर फेडरर किस खेल से जुड़े हुए हैं? रोजर फेडरर जो है वो लॉन टेनिस से जुड़े हुए हैं, ये ध्यान रखिएगा। पैनक्रियाज ग्रंथि से कौन सा अंतःस्राव निकलता है? पैनक्रियाज आप सभी लोग को पता है कि पैनक्रियाज से जो है वो इंसुलिन स्रावित होता है और इंसुलिन की कमी से ही जो है वो आ, इंसुलिन जब गड़बड़ हो जाता है तो उसी से ही मधुमेह होता है, मधुमेह रोग। तो फिर उनको इंजेक्शन दिया जाता है, उसको जो इंसुलिन को कंट्रोल करने के लिए इंजेक्शन दिया जाता है, जो कि अक्सर आप देखते होंगे कि जो मधुमेह रोगी हैं उनको डायबिटीज़ जब हो जाता है या डायबिटीज़ के कारण उनको इंसुलिन का इंजेक्शन पड़ता रहता है रेगुलर, उसको नॉर्मल करने के लिए। उसके बाद देखिए, लाल किले की मोती मस्जिद किस मुगल बादशाह ने बनवाई थी? यहाँ पे चार ऑप्शन है आपके पास, जहांगीर, शाहजहां, अकबर या फिर औरंगजेब। ठीक है, तो ये चार ऑप्शन जो है इसमें से जो सही जवाब है वो आपका है औरंगजेब। औरंगजेब ने लाल किले की मोती मस्जिद बनवाई थी। ठीक है, अब आइए बात करते हैं चरक। चरक का नाम आपने सुना होगा, सुश्रुत का नाम सुना होगा, धन्वंतरी प्राचीन भारत में किस विद्या से विशेषज्ञ थे? ये सभी चरक जो है, अगर एक भी नाम आपको याद आ गया, चरक जो है वो चिकित्सा से जुड़े हुए थे। तो जब आपने एक का नाम याद रखा हुआ है तो आपको इस तरह से पता लग जाएगा कि ये जो ऑप्शन है वो चिकित्सा सही जवाब है। अब यहाँ पर है कादम्बरी। कादम्बरी नामक महान संस्कृत ग्रंथ की रचना किसने की थी? कादम्बरी की रचना किसने की थी? बाणभट्ट ने की थी। हर्षचरित के भी बारे में जान लीजिए, हर्षचरित किसने लिखा था? हर्षचरित भी बाणभट्ट ने लिखा था। ठीक है, उसके बाद आइए बात करते हैं हिंदी उपन्यास गोदान किसकी रचना है? आप सभी को पता है ये मुंशी प्रेमचंद, गोदान जो है, गोदान, गवन, ये सब जो है मुंशी प्रेमचंद ने लिखा है। उसके बाद ऑप्शन है, अगला सवाल है, नर्मदा नदी का जो उद्गम है इनमें से किस पर्वतमाला से होता है? नर्मदा नदी का जो उद्गम है वो होता है सतपुड़ा से।
अगला सवाल देखिए, गोंड आदिवासी विंध्य पर्वतों के मूल निवासी हैं, इसी प्रकार भील किस पर्वतमाला के मूल निवासी हैं? ठीक है, ये भी सतपुड़ा के हैं। अगला देखिए चौंसठ नंबर क्वेश्चन है, साइलेंट वैली जिसको शांत घाटी कहते हैं वो किस प्रदेश में अवस्थित है? साइलेंट घाट जो घाटी है यानी शांत घाटी साइलेंट वैली, तो ये है केरला में स्थित है। ठीक है, अब अगला सवाल देखें हम लोग। अगला जो सवाल है वो है पैंसठ नंबर, दलाल स्ट्रीट सामान्यतः भारतीय वित्त व शेयर बाजार से संबंधित है, उसी तरह लंदन स्थित फ्लीट स्ट्रीट किस क्षेत्र व गतिविधि से संबंधित है? ठीक है, पत्र व अखबारों के मुद्रण के लिए। ठीक है, पत्र व अखबारों के मुद्रण के लिए जो है वो लंदन स्थित जो फ्लीट स्ट्रीट है वो फेमस है। जैसे यहाँ दलाल स्ट्रीट इंडिया में फेमस है शेयर बाजार के लिए, उसी तरह लंदन में फ्लीट स्ट्रीट पत्र व अखबारों के मुद्रण के लिए। अब अगला सवाल है, लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन एकेडमी, ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय प्रशासन एकेडमी जो है वो कहाँ अवस्थित है? ठीक है, जो इसका सही जवाब है वो है मसूरी। ठीक है, आपके पास ऑप्शन दिया हुआ है मसूरी, भोपाल, जोधपुर, तो जो सही जवाब है वो है मसूरी। अब अगला सवाल देखिए, भारतीय नौसेना प्रमुख कौन है? ठीक है, भारतीय जो नौसेना प्रमुख हैं वो कौन है? भारतीय नौसेना प्रमुख हैं, ऑप्शन दिया हुआ आपके सामने, शेखर सिन्हा, डी के जोशी, रघुरमन या फिर रॉबिन के धवन। रॉबिन के धवन ही अभी भी वर्तमान में भी आर के धवन ही जो है भारतीय नौसेना के प्रमुख हैं और उस समय भी थे। ठीक है, अब आइए बात करते हैं, एक आदमी उत्तर की ओर मुंह करके खड़ा है, ये क्वेश्चन रीजनिंग का आ गया यहाँ पर बीच में। अब आइए 69 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, 2014 का विश्व कप विजेता कौन देश है? ठीक है, 2014 विश्व कप फुटबॉल का विजेता पूछा गया है, तो जो फुटबॉल का विजेता है 2014 का वो जर्मनी है। ठीक है, जर्मनी इसका सही जवाब है। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन है बीच में जो कि रीजनिंग के रिलेटेड हैं, उसको छोड़ देते हैं। इकहत्तर नंबर में देखिए, इनमें से कौन भारत में विद्युत उत्पादन का सबसे अधिक प्रयुक्त ऊर्जा स्रोत है? सबसे अधिक, ठीक है, विद्युत उत्पादन का जो सबसे अधिक स्रोत है वो भारत में कौन सा है? ठीक है, सेवेंटी वन, सेवेंटी वन का जो आंसर है यहाँ पर यह है कोयला। सेवेंटी टू यहाँ पर आता है, भारतीय स्वाधीनता संग्राम के, ठीक है, दौरान करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो मरो का नारा किसने दिया? महात्मा गांधी ने दिया। अब अगला है, व्हीलर द्वीप किस प्रदेश के तट से नज़दीक है? ठीक है, ये उड़ीसा से नज़दीक है।
अब अगला सवाल देखिए 74 इंडिया गेट किस शहर में अवस्थित है? आप सभी को पता है इंडिया गेट कहाँ है? नई दिल्ली में है। प्रसिद्ध कामाख्या मंदिर किस प्रदेश में है? जो कामाख्या मंदिर है ये कहाँ है? असम में है। उसके बाद राजीव गांधी सद्भावना दिवस पुरस्कार सर्वप्रथम किसे मिला? राजीव गांधी सद्भावना दिवस पुरस्कार सर्वप्रथम जो है वो किसको मिला है? तो ये मिला मदर टेरेसा को। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्य पहचान प्रक्रिया को किनारा करते हुए किसी कंप्यूटर में अनाधिकृत प्रवेश करना क्या कहलाता है? ठीक है, देखिए कंप्यूटर के भी दो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, जैसे एसएससी में पूछा जाता है वैसे ही यहाँ पर दो क्वेश्चन कंप्यूटर से भी पूछे जा रहे हैं। एक पहले पूछा जा चुका है और एक ये क्वेश्चन है कि सामान्य पहचान प्रक्रिया को किनारा करते हुए, यानी उसको दरकिनार करते हुए अगर किसी कंप्यूटर में अनाधिकृत अनऑथराइज्ड प्रवेश कर दिया जाए तो उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं बैकडोर। ठीक है, ये बाईपास नहीं होगा, बैकडोर कहते हैं उसको। अब आइए टीआरपी, आपने नाम सुना होगा कि चैनल की टीआरपी, तो जो टीआरपी है, टीआरपी का फुल फॉर्म पूछा गया है कि टीआरपी का जो फुल फॉर्म है वो क्या है। ठीक है, तो जो टीआरपी का फुल फॉर्म है वो है target rating point, option number B इसका सी इसका सही जवाब है। ठीक है, टारगेट रेटिंग पॉइंट, तीन नंबर ऑप्शन इसका जो है वो सही है। राष्ट्रीय गीत अब वंदे मातरम के रचयिता कौन है, यानी वंदे मातरम को किसने लिखा? तो ये लिखा था बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है, वंदे मातरम को किसने लिखा? बंकिम चंद्र चटर्जी। अब आइए अस्सी जो क्वेश्चन है, टोडरमल अकबर के शासनकाल में किस विभाग के मंत्री थे? टोडरमल, ठीक है, टोडरमल जो है अकबर के शासनकाल में किस विभाग के मंत्री थे? तो ये थे वित्त मंत्री।
ये था वीडियो, आपको वीडियो पसंद आए तो उसे ज़रूर लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you so much आप सभी लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।